ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
जी, आप आज वीडियो आपने जारी किया है, क्या है उसमें और क्या मानते हैं आप?
पहले तो मैं ये कहना चाहूँगा, ये खेल तुम्हारा ही रचाया हुआ है हिंदुस्तान में, हिंदू मुसलमानों को लड़ाने का और इंडिया पाकिस्तान इंडिया पाकिस्तान करके अब तो कमरे में बैठ के इसी में टीआरपी बढ़ा रहा है वो खूब लड़वा दिया, सोशल फैब्रिक ख़राब करा दिया और पूछ रहा हूँ कि क्या किया। ये मॉब लिंचिंग, ये हिंदू मुसलमान, ये इंडिया पाकिस्तान, पाकिस्तान चले जाओ। आप पाँच साल से नारे लगवाते हो, बोल जय श्री राम, दाढ़ी पकड़ लेते हो। भाई मुझे एक बात बताओ, हमारे अल्लामा इकबाल ने कहा है श्री रामचंद्र जी हिंदुस्तान के पैगंबर हैं, लकुम दीनकुम वलियुद्दीन। हमने कभी किसी धर्म के लिए अपशब्द कहे? आप अपने नारे लगाओ, क्या किसी मुस्लिम कंट्री में अल्लाह अकबर किसी हिंदू से लगवाए जाते हैं? मतलब दो बार नरेंद्र मोदी क्या हो गए, आपके सीने चौड़े हो गए, आप जिसे चाह। फिर हमें सब में ज़्यादा तकलीफ पहलू खान के केस की है, उसके छः लोगों ने मारा और कोर्ट ने उसे छः को इज्जत बरी कर दिया। और वो क्या कहते हैं साध्वी जो एक्यूज्ड है बॉम्ब ब्लास्ट में, अभी एक्यूज्ड है, सज़ा नहीं हुई है। अजमेर दरगाह शरीफ की बॉम्ब ब्लास्ट की एफआईआर मैंने लिखवाई, वहाँ एनआईए की सप्लीमेंट्री रिपोर्ट मैंने अपने वीडियो क्लिप में डाली है, उनका नाम है और वो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, तीन लाख वोट से बन के आएंगे। जो बॉम्ब ब्लास्ट करें, जिनके नाम हो, उनको आप ये रिवार्ड दें कि पार्लियामेंट में भी जाते हैं। हम ये कहें कि हमारे पे जुल्म क्यों हो रहा है, तो उस पर तूफान खड़ा कर दें। मतलब ये है कि हम तुम्हें मारेंगे भी मुसलमानों, और तुम्हें चुप भी रहना पड़ेगा और जय श्री राम के नारे भी लगाना पड़ेंगे। तो ये तो भाई अब हिंदुस्तान में होगा नहीं। हिंदुस्तान हम सबका, और देखें हमारा ताल्लुक़ ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती से, we believe in communal harmony, believe ही नहीं करते, प्रैक्टिस करते हैं। सांप्रदायिक सौहार्द, मज़हबी हम आहंगी, आप सब ने देखा है, आप लोग भी आते हैं। कभी हमने आप लोगों से अपशब्द कहे, कभी आप लोगों से बदतमीज़ी की? इतनी इतनी चीज़ें हो जाती। आप लोगों ने देखा है दरगाह शरीफ के मेन गेट से हम खुद्दाम हजरात, हिंदू भाई, जैनी भाई, सिखों भाइयों के त्यौहार के प्रोसेशंस निकलते हैं, हम फूल की पत्तियां बरसाते हैं। भाई वो तो तुम रिपोर्ट कभी करते नहीं हो नेशनल चैनल पे। आज मुसलमानों पे जुल्म हुआ, हमने आवाज़ उठा दी तो तुम्हें हंगामा है, क्यों बरका बर्फा थोड़ी सी जो पी ली है, अभी तो इतनी सी पी है भाई, उसमें तुम सबको नशा आ गया। और मुझे एक बात बताओ, मैं पाकिस्तान से भी एक बात कहना चाहता हूँ, आप लोग मीडिया में क्या चला रहे हैं भाई? आप पॉलिटिकल माइलेज क्यों ले रहे हैं? ये हमारा इंटरनल मामला है। और मिस्टर हामिद मीर, आपने ये ट्वीट किया कि ये दूसरी करबला है।
आप अपने मामला संभालें भाई। आज क्रिएशन ऑफ पाकिस्तान की वजह से हमें ये दुख झेलना पड़ रहा है। आप हमें चैन से जीने दें। आप बोलेंगे तो हमारे लिए परेशानियां पैदा हो जाएंगी। हिंदू फंडामेंटलिस्ट फोर्सेस को मौका मिल जाता है। हमारे पे तो बार बार आए दिन हमें अपने पेट्रियोटिज्म का सबूत देना पड़ता है। और भाई एक बात सुन लें, आप जितने बैठे हो आप तो जीते जी का आपका साथ है, हम तो बाद मरने के भी इस मिट्टी में दफन होते हैं यार, हमारे तो बाप दादा हैं। और मुझे दुनिया का की कोई ऐसी कंट्री बता दो जहां वो पैदा हुए हैं, उनके बाप दादा पैदा हुए हों और वो उस मुल्क से मोहब्बत नहीं करते हो, कोई सिंगल इंसिडेंट तो बताएं आप हमें। लेकिन ये गवर्नमेंट की ये पॉलिसीज तो नहीं चलेगी, मॉब लिंचिंग। और जो मॉब लिंचिंग करें, फिर जब उन्होंने मॉब लिंचिंग की थी तो बीजेपी के लोगों ने उन्हें जाके गले में हार डाले थे, आप सबको पता है, लड्डू खिलाए थे उनको, तो उनके सीने क्यों नहीं चौड़े होंगे? ये तो गवर्नमेंट को इस पर बिल लाना पड़ेगा। और ये जो है देखें, हमें प्रेजेंट फेडरल गवर्नमेंट पे एतमाद कतई तौर से नहीं है।
नहीं, आपको नहीं लगता कि आपने जो बयान दिया है उससे किसी तरह का माहौल बिगड़ेगा?
वाह यार वाह, बच्चा बच्चा राम का मुसलमान हराम का, खूब प्रोसेशंस निकाले, बाबरी मस्जिद तोड़ दिए, एक धक्का और दो, मस्जिद तोड़ दो, लिब्राहन कमीशन की रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट मत करो, बॉम्बे में मुसलमानों को मारो, श्री कृष्ण कमीशन की रिपोर्ट को इम्प्लीमेंट नहीं करो, मुसलमानों को 20-20 साल जेल में डालो, उसके बाद टेररिज्म में उन पर कोई वो नहीं हो, आ, साबित नहीं हो, उनकी ज़िंदगी ख़राब करके छोड़ दो, सब माहौल ख़राब नहीं होता है। मुझे एक बात बताएं, मैंने माहौल ख़राब करने की कौन सी बात कही है? मैंने वही चीज़ें सामने पेश की हैं जो हमारे साथ हो रहे हैं, और उसके साथ एक चीज़ और कही है कि भाई मेरा मतलब माहौल ख़राब करने का नहीं है, मैंने मुसलमान जागो का नारा ये दिया है कि पॉलिटिकली सोशली अवेयर हो, पढ़ाई लिखाई करो, सेकुलर एजुकेशन लो, स्कूल कॉलेजेस बनाओ। हम स्कूल डीम्ड यूनिवर्सिटी बनाना चाहते थे, आपको पता है 147 बीघास ऑफ लैंड मिस्टर अशोक गहलोत ने 2001 में हमें दी थी, हमें इंस्टीट्यूशन नहीं बनाने दिया गया, वहाँ पे शिवलिंग ला के गाड़ दिया। जब माहौल ख़राब नहीं होता है, हम तुम हमारे थप्पड़ मारो, हम कहें हमारे को थप्पड़ मार रहा हो, लात मार रहा हो, घूसे मार रहा हो, तो माहौल ख़राब हो जाता है। क्या सोशल मीडिया पे चीज़ें वायरल नहीं हो रही है? तलवार नहीं बांट रहा है, त्रिशूल नहीं बांट रहा है, पाकिस्तान जाओ ये नहीं कह रहा है, कठुआ में नफीसा बच्ची के साथ रेप हुआ, मास रेप हुआ, विक्टिम के साथ बीजेपी का साथ नहीं दे रहा है, तब माहौल ख़राब नहीं होता है। हम ये कहें कि हमारे साथ जुल्म हो रहा है तो माहौल ख़राब हो जाता है यार। कम अज़ कम बीइंग इंडियन तो एक बार सोच लो। अच्छा, और फिर एक बात और मैं कहना चाहता हूँ, मैं majority of the Hindus are secular, मुसलमान तो कम आवाज़ उठा रहा है, हमारी हिमायत में तो ज़्यादातर सेकुलर हिंदूज आवाज़ उठाते हैं, हम उसको भी अवॉइड नहीं कर सकते, हम उनको भी थैंक यू बोलते हैं।
क्या बीजेपी आने से या मोदी सरकार आने से ऐसा कुछ माहौल नहीं लग रहा आपको?
बहुत ख़राब माहौल हो गया, खुली छूट मिल गई है आरएसएस वीएचपी बजरंग दल को। हम गांधीयन फिलॉसफी में बिलीव करते हैं, हम गांधी जी की फ़िलॉसफी पे चलने वाले लोग हैं। हम इस देश में रहे हैं गांधी जी की फ़िलॉसफी की वजह से, नेहरूज लेगेसी की वजह से, ना कि आरएसएस एजेंडे की वजह से।
मैंने गुरु गोलवालकर की किताब वी पढ़ के देखी है, वही चीज़ को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है। I am a well educated and aware Muslim और 800 साल से ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह की चौखट से जुड़े हुए हैं और इस चौखट का सदका खाते हैं और सेकुलरिज्म को प्रैक्टिस करते हैं और सांप्रदायिक सौहार्द को सिर्फ मानने वाले ही नहीं है, प्रैक्टिस करने वाले लोग हैं। लेकिन अगर आप किसी कम्युनिटी के साथ जुल्म देखें, जब यहाँ पे कारगिल में हमने पैसे दिए, सुनामी में हमने पैसे दिए, चाइना वॉर के टाइम में हमने सोने का गोला दिया, यहाँ डिक्सन तालाब बना, फाइनेंस हम लोगों ने किया, ये आप लोगों को नहीं दिखता है। जब हम मुल्क के लिए बोलते हैं, हिंदुओं के लिए बोलते हैं, गरीब दरिद्र के लिए बोलते हैं, तो अगर मुसलमान आज कमज़ोर है, उस पर जुल्म होगा तो क्या उस पर बोलना क्या भड़काना है? कुछ तो इंसाफ की बात करो यार, ईमान की बात करो यार। Thank you, that's all.